सब्सक्राइब करें medicine jankari को सबसे पहले मेडिसिन से जुड़ी जानकारी के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, medicine jankari के चैनल में आपका स्वागत है। हेलो फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए Fourderm Cream. Fourderm Cream का क्या यूज है, कब इसको लगाना चाहिए, कितने दिन तक लगाना चाहिए, ये लगाने से आपको क्या बेनिफिट होता है और ये लगाने से आपको क्या साइड इफेक्ट होता है, उसके अंदर क्या क्या इंग्रेडिएंट्स और मॉलिक्यूल्स डाले गए हैं और ये किस प्रकार काम करता है। तो Fourderm Cream के बारे में संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक बने रहे। चैनल पे वीडियो पे पहली बार विजिट किया है या आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ आपके पास एक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। शुरू करते हैं Fourderm Cream, जो कि हमारे पास 15 ग्राम का ट्यूब है, जिसकी MRP की बात करें तो इसकी MRP 122 यानी कि 122 रुपये के करीब इसकी MRP है। Fourderm Cream को cipla लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, जो कि एक नामचीन कंपनी है। Fourderm Cream के अंदर इंग्रेडिएंट्स या मॉलिक्यूल्स या कंपोजिशन की बात करें तो इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स है chlorhexidine gluconates 0.20% weight by weights, clobetasol 0.05% weight by weights, miconazole 2% weight by weights और नियोमाइसिन 0.5% वेट बाय वेट्स। तो इसके अंदर ये मॉलिक्यूल्स डाले गए हैं। Fourderm Cream का यूज़ के बारे में बात करूँ तो इसका यूज़ त्वचा का संक्रमण के इलाज में किया जाता है। सरल भाषा में बताओ तो अगर आपको बहुत दिनों से itching या खुजली वगैरह हो रही है, या फिर आपके बॉडी के कोई भी पार्ट्स में आपको itching वगैरह हो रही है, या फिर आपके जांघों के नीचे पसीने की वजह से आपको itching वगैरह हो रही है, तो इस क्रीम्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस क्रीम्स को इस्तेमाल करने का तरीका बताओ तो इस क्रीम्स को लगाने के पहले कोई मेडिकेटेड साबुन से धोए, बाद में इस यानी कि अपने अफेक्टेड एरिया को धोए, बाद में इस क्रीम्स को लगा सकते हैं और हल्के हाथ से लगा कर इसको छोड़ दे और सुबह शाम इसको लगा सकते हैं। उसको कम से कम 5 से 10 दिन यूज़ करेंगे तभी आपको इसका रिलीफ मिलेगा। Fourderm Cream को अगर आपको जब भी आपको इसका रिलीफ मिल जाए, यानी कि आपकी itching या खुजली वगैरह जो भी हो रही है तो वो बंद हो जाए, यानी कि आपको रिलीफ मिल जाए तो इसको लगाना बंद कर दे। अगर आप इसको कंटिन्यू यूज़ कर रहे हैं, अपने डॉक्टर की सलाह से यूज़ नहीं कर रहे तो कुछ साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं। साइड इफेक्ट्स में होएगा अपने अफेक्टेड एरिया पे जहाँ पे आप लगा रहे हो वो त्वचा जल जाएगी या फिर उसकी पपड़ी निकल जाएगी या फिर आपको जलन वगैरह को महसूस हो सकता है। तो इसको कंटिन्यू यूज नहीं करें, जब भी आपको रिलीफ मिल जाए तो तुरंत इसको लगाना बंद कर दे। Fourderm Cream किस प्रकार काम करता है? Fourderm Cream के अंदर 4 दवाई रहती है, क्लोरहेक्सिडिन ग्लूकोनेट्स, क्लोबेटासोल्स, मिकोनाजोल्स और नियोमाइसिन। क्लोरहेक्सिडिन ग्लूकोनेट्स एक एंटीसेप्टिक है जो संक्रमण को रोकथाम करने के लिए त्वचा के प्रभावित क्षेत्र के प्रभावी रूप से साफ करता है। क्लोबेटासोल्स एक स्टेरॉइड है जो उन केमिकल मैसेंजर्स प्रोस्टाग्लैंडिन्स को निकलने से रोकता है, जिनकी वजह से त्वचा में सूजन, लालिमा और खुजली की समस्या होती है। मिकोनाजोल एक एंटीफंगल है जो फंगल की वृद्धि को रोकता है, जबकि नियोमाइसिन एक एंटीबायोटिक्स है जो त्वचा का संक्रमण का कारण बनने वाली बैक्टीरिया को मारता है। साथ में मिलकर वो आपकी त्वचा के इन्फेक्शंस का इलाज करता है। Fourderm Cream आपको कोई भी मेडिकल या फार्मेसी या केमिस्ट में मिल जाएगा, नहीं तो आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा। Fourderm Cream को यूज़ करने के पहले अपने जनरल फिजिशियंस या अपने फैमिली डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करें या फिर उनसे एडवाइस ले, बाद में क्रीम्स का इस्तेमाल करें। अपने मन से क्रीम्स का इस्तेमाल कभी भी नहीं करें। तो Fourderm Cream के बारे में कुछ भी डाउट हो तो हमारे कमेंट सेक्शन में बताएं, अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी दिया है वहाँ पर बताएं। Fourderm Cream का वीडियो आपको थोड़ा सा यूजफुल हेल्पफुल लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you watching for my videos.